Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में देखेंगे fashion design technology trade का ट्रेड थ्योरी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ठीक है, अगर आप भी आईटीआई एग्जाम या cits exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये सभी क्वेश्चन आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन के पास। क्वेश्चन की बात की जाए क्वेश्चन नंबर 20, तो क्वेश्चन नंबर 20 जो था इसके पिछले वीडियो में हो चुका था। ठीक है, यानी पार्ट 5 में हो चुका था। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 21 पार्ट 6 का है, है ना। पार्ट 6 का जो लोग नहीं देखेंगे इससे पहले वो जाके, अ, प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, क्वेश्चन नंबर 21 का रहा है, कौन से प्रकार का अस्तर अलग पैटर्न टुकड़ों से युक्त होता है जो कि काट कर कपड़े से जोड़ा जाता है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन है विस्तृत, option B voice, option C जुड़ी हुई, ऑप्शन डी बॉक्स। 21 का आंसर है सी, 21 का आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर 22, एक टी शर्ट की जेब पर मोनोग्राम लगाया जाता है, मोनोग्राम लगाया जाता है किस प्रकार के जेब प्रयोग की जा रही है? ऑप्शन ए है front hip, option B inseam, option C fly front, option D patch. क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर 23, एक बुनी हुई पोशाक बनाते समय किस प्रकार की सुई का उपयोग किया जाना चाहिए? ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन है बॉल पॉइंट, ऑप्शन बी चमड़ा, option C universal, option D कढ़ाई। 23 का आंसर है बी, सॉरी ए, 23 का आंसर है ए। ठीक है, अगर, अ, आप भी, अ, cits की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप भी cits exam की तैयारी कर रहे हैं तो fashion design technology trade के लिए मेरे द्वारा online class चलाया गया है। ठीक है, online class चलाया गया है। अगर आप भी एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे तरीके से करना चाहते हैं तो हमारे, अ, online class, अ, ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैथ, रीजनिंग और ट्रेड थ्योरी पढ़ाया जाएगा। ठीक है, हमारे online class ज्वाइन करने के लिए आपको व्हाट्सएप नंबर से जुड़ना होगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine zero six zero five eight four two two eight. ठीक है, नब्बे साठ अंठावन अट्ठाईस बयालीस, सॉरी सॉरी एक मिनट, नब्बे साठ अंठावन अट्ठाईस बयालीस है ना, ये नंबर है, उसमें रॉन्ग लिखा गया था। Nine zero six zero five eight two eight four two ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ से आप जुड़ के online class का डिटेल ले सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस में क्या कह रहा है, विषम धागों द्वारा बाजुओं के किनारे सजाने के लिए आपको कौन से टाँके का उपयोग करना चाहिए। ठीक है, क्या कह रहा है, विषम धागों द्वारा बाजुओं के किनारे सजाने के लिए आपको कौन से टाँके का उपयोग करना चाहिए। ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है स्टेज। चलिए तो यहाँ पे जो है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कितना था, चौबीस, चौबीस का ऑप्शन नंबर ए है ना, ए बी सी डी सभी ऑप्शन आप देखिए, इसका सही आंसर क्या होगा, है ना, इसका सही आंसर क्या होगा, डी। क्या होगा, डी। चलिए सभी क्वेश्चन को क्या करना है, रट जाना है। ठीक है, अगर cits पास होना है या, या, या एग्जाम में ज़्यादा मार्क्स लाना है तो सभी क्वेश्चन को क्या, क्या करना है, पूरे अच्छे तरीके से याद कर लेना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है, साइड सीम पर जिप द्वारा बंद होने वाले एक ड्रेस पैंट के जोड़े को डिजाइन करते समय किस प्रकार का जिपर सर्वाधिक उपयुक्त रहेगा। ठीक है, ऑप्शन यहाँ है केंद्रित, option B left, option C अदृश्य, ऑप्शन डी फ्लाई फ्रंट। क्या होगा, 25 का आंसर होगा सी, 25 का आंसर होगा सी। चलिए क्वेश्चन नंबर 26, 26 में क्या कर रहा है, एक डेनिम स्कर्ट पर वेल्ट सीम को बनाया गया, सीम के कौन से वर्ग का उपयोग किया गया। ऑप्शन ए है left, option B bound, option C flat, option D super मोप्स्ट। क्या होगा, 26 का आंसर है, 26 का आंसर है ए, 26 का आंसर है ए। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, क्वेश्चन नंबर 27 क्या कर रहा है, गर्मी और दबाव से कपड़े की परतों को मोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। मतलब गर्मी और दबाव से कपड़ों की परतों को मोड़ने की प्रक्रिया है ना, क्या कहलाता है ये पूछना चाह रहा है। ऑप्शन ए है बंधन, option B fusing, option C सिलाई, ऑप्शन डी जोड़ना। क्या होगा, 25 का आंसर होगा बी। चलिए अरे रे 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 रे, एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन नंबर ये 27 था ना, 27, 25 नहीं 27 है ना, 27 का आंसर होगा बी।
चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, फैशन पर प्रौद्योगिकी का क्या प्रभाव है? यहाँ आपके सामने ऑप्शन है, ये ऑप्शन को आप पढ़िए। अट्ठाईस का आंसर है सी, अट्ठाईस का आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर उनतीस, कपड़े को काटने के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? कपड़े को काटने के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो ये तो सबसे आसान है ना, ये तो सबसे आसान है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिलाई कैंची। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस, मशीनें सुई के दोनों ओर दोनों ओर स्टॉप स्टिचिंग और लेफ्ट सीमिंग के लिए कप, कपड़े में जोड़ तोड़ की अनुमति देती है। ऑप्शन ए स्थापित, option B cylindrical cylinder base, option C post bed, option D flat bed. क्या होगा? तीस का आंसर है डी, तीस का आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, इकतीस में क्या कह रहा है? फ्रेंच शब्द अवांट गार्ड का क्या मतलब है? थोड़ा सा ये जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पे ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर इकतीस, इकतीस का आंसर है बी, आंसर है बी, है ना, बी है, कंफ्यूज मत होना है। चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या कह रहा है? बिक्री के लिए एक और शब्द कौन सा है? एक शब्द और कौन सा है? तो यहाँ पे बात की जाए, है ना, यहाँ पे बात की जाए, कह रहा है which which is another term for vendors. तो ये जो क्वेश्चन है, है ना, क्वेश्चन है थर्टी टू, थर्टी टू का यहाँ से आंसर सी है, बट आप इसको थोड़ा सा सर्च कर लेंगे इसका राइट आंसर क्या है ना। अगर सी है तो अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे जो उन्होंने सी आंसर रखा दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या कह रहा है? एक, एक वाणिज्यिक बिल एक क्या कहलाता है जब उसका एक विदेशी व्यापार में उपयोग किया जाता है? तैतीस का आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, एक व्यापार प्रबंधक क्या करता है? एक व्यापार प्रबंधक क्या करता है? तो व्यापार प्रबंधक इसका आंसर है सी, है ना, क्या करता है? स्टोर के भीतर कई विभागों के माल का समन्वय करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या कह रहा है? उत्पादक या सेवा का उपभोग या उपयोग कौन करता है? ये भी क्वेश्चन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव का आंसर है बी। क्या कर रहा है? उत्पाद या सेवा का उपभोग का उपयोग कौन करता है? अच्छा, ये जो है ना उसका उपयोग कौन करता है? तो यूजर, जो इसको यूज करता है ना वही तो उपयोग करता है। इसका आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, गुणवत्ता में सुधार का सबसे अच्छा तरीका क्या है? गुणवत्ता में सुधार का सबसे अच्छा तरीका क्या है? छत्तीस का आंसर है सी। छत्तीस का आंसर है सी। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस का रहा है आपका डिजिटल पोर्टफोलियो क्या है? पोर्टफोलियो क्या है? सैंतीस का आंसर है सी। सैंतीस का आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस में क्या कर रहा है? कह रहा है वे फैशन जो परिवर्त जो परिवर्तनात्मक प्रभाव में और साहसिक होता है वह निम्नलिखित में से किसके रूप में जाना जाता है? अड़तीस का आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, फैशन क्यों जरूरी है? फैशन क्यों जरूरी है? Why is fashion important? इसका आंसर क्या होगा? क्यों जरूरी है? थोड़ा सा ऑप्शन देखते हैं। समय की आर्थिक स्थितियों को प्रभावित करता है। ऑप्शन बी है सामाजिक स्थिति को दर्शाता है। ऑप्शन सी एक समय और स्थान को दर्शाता है। ऑप्शन डी सभी। इसका राइट आंसर क्या होगा? डी सभी। चलिए चालीस क्वेश्चन एंड लास्ट क्वेश्चन है, है ना। निम्नलिखित उदासीन रंग किसके साथ जुड़े हुए हैं? चालीस का आंसर है डी। चालीस का आंसर क्या है? डी। चालीस का आंसर है डी। चलिए इस वीडियो में इतना ही। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, यानी पार्ट सेवन में देखेंगे। पार्ट सिक्स चल रहा था, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching and bye bye.